Hello everyone, welcome to learner bee for class eighth. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class 8th hindi की बुक का Chapter 2 lakh ki chudiyan। तो देखिए, सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहाँ से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियाँ होती, रंग बिरंगी गोलियाँ जो किसी भी बच्चे के मन को मोह लें। वैसे तो मेरे मामा के गांव का होने के कारण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था, परंतु मैं उसे बदलू मामा ना कहकर बदलू काका कहा करता था, जैसा कि गांव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। बदलू का मकान कुछ ऊंचे पर बना था। मकान के सामने बड़ा सा सहन था। सहन जो है ना, इस शब्द का मतलब होता है आंगन। तो वहाँ पर एक पुराना नीम का वृक्ष था, उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती जिसमें लाख पिघलाया करता। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती जिस पर लाख के मुलायम होने पर उसे सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता। सलाख होता है मतलब जैसे कि मेटल की डंडी आप कह सकते हैं। तो कि इस चैप्टर में देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा कि जो राइटर है ना, वो अपने मामा के गांव में जाते थे जब, तो उनको एक वहाँ पे एक चूड़ी बनाने वाला आदमी था जो कि लाख की चूड़ियाँ बनाया करता था। तो देखिए लाख की चूड़ियाँ क्या होती हैं, लाख ना एक आपने शायद अपनी मदर से पूछिएगा कि उन्होंने लाख की चूड़ियाँ कभी ना कभी ज़रूर पहनी होंगी। लाख जो है ना एक कीड़े से बनता है, मतलब एक कीड़ा होता है वो उन पे लग जाता है पेड़ों पर, और उसको बहुत सारे वो लाखों कीड़े होते हैं ना, तो लाखों कीड़े होने की वजह से इसको हम लोग लाख कहते हैं। तो लाख की चूड़ियाँ भी बनती हैं और भी बहुत सारे डेकोरेटिव आइटम्स लाख के बनते हैं। तो जो राइटर है जब वो गांव में जाते थे तो उनको लाख की गोली गोलियाँ दिया करते थे बदलू जो थे, बदलू काका। तो इसलिए राइटर को जो है ये बदलू काका बड़े पसंद थे। और ये कहाँ पर अपनी चूड़ियाँ बनाया करते थे, ये नीम के पेड़ के नीचे बैठ करके चूड़ियाँ बनाते थे। तो आगे बताते हैं आ, मतलब किस तरीके से बताया बनाया जाता था चूड़ियाँ को, चूड़ियों को। तो ये वो क्या करते थे, जो भट्टी होती है ना, भट्टी मतलब भट्टी पता ही होगा आपको, जो लकड़ी वगैरह डाल करके आग जलाई जाती है, उस पर लाख को पिघलाया जाता था। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती थी जिस पर लाख मुलायम होने पर वहाँ उसे सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार दे देते थे। तो ऐसे करके पतली पतली हो जाती थी जब लाख, तो उसको चूड़ी में बना देते थे। पास में चार छह विभिन्न आकार की बेलनुमा मुंगेरियां रखी रहती, जो आग से कुछ पतली और पीछे से मोटी होती थी। तो मतलब मुंगेरियां होती थी वहाँ पर। तो देखिए मुंगेरी होता है गोल लकड़ी, बेलनुमा मुंगेरियाँ, तो यहाँ पर जो ये शब्द है ना बेलनुमा मुंगेरियाँ, इसका मतलब होता है गोल सी लकड़ी वहाँ पर रखी रहती थी और मुलायम होने के बाद उसको पतला सा करके चूड़ियाँ बना देते थे और पास में चार छह विभिन्न आकार की बेलनुमा मुंगेरियाँ रखी रहती थी, जो आगे से कुछ पतली होती थी और पीछे से मोटी होती थी। ठीक है, जो टहनियाँ टाइप की होती थी, गोल सी लकड़ी आगे से पतली पीछे से मोटी। लाख की चूड़ी का आकार देकर वह उन्हें मुंगेरियों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता, मतलब मुंगेरियों पर चढ़ाता लाख चूड़ियों का आकार देकर मुंगेरियों के ऊपर लाख को ऐसे करके चढ़ा देता और तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियाँ बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता। और फिर जब उसमें चूड़ियाँ बन जाती लकड़ी पर लपेटने के बाद तो उसमें रंग भरा जाता था। बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिए पर बैठकर किया करता था। मचिया का मतलब होता है खाट, जैसे कि हमारे आजकल बेड हो गए हैं, है ना, तो एक गांव में खाट होती है उसको मचिया कहते हैं, ऐसे करके होती है ना, जैसे देखिए यहाँ पर जिस पे बैठा हुआ है, ये देखिए मचिया पर बैठा हुआ है। तो मचिया पर बैठकर हमेशा ये काम वो किया करता था, जो बहुत ही पुरानी थी, बहुत पुरानी मचिया थी। बगल में ही उसका हुक्का रखा रहता था, वो हुक्का पीते रहते हैं ना, जिसे वह बीच बीच में पीता रहता। गांव में मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। वह मुझे लला कहा करता और मेरे पहुंचते ही मेरे लिए तुरंत एक मचिया मंगा देता। तो जैसे ही मैं पहुंचता तो मेरे बैठने के लिए वहाँ पर वो मचिया, मचिया मतलब खाट जो है वो मंगा दिया करता था। मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता और ये राइटर जो है घंटों बैठे रहते और चूड़ियाँ बनाते देखते रहते। लगभग रोज़ ही वह चार छः जोड़े चूड़ियाँ बनाता, तो कई सारे जोड़ियाँ वो चूड़ियाँ बना लेता था बदलू। पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता, मानो वह बेलन ना होकर किसी नववधू की कलाई हो। तो मतलब जब वो बेलन सी पे चढ़ा देता था तो बेलन मतलब जहाँ पे रख देते हैं उसको, चूड़ी को, उस पर रखने के बाद बदलू बहुत देर तक उसको देखता रहता, जैसे कि वो किसी नई नई ब्याहली जो बहुएं होती है उनकी कलाई हो, ऐसे उसको देखता रहता था बदलू अपनी चूड़ियों को। बदलू मनिहार था। मनिहार जो होते हैं ना, एक तरह से जो चूड़ियाँ बनाने वाले जो लोग होते हैं ना, उनको मनिहार बोलते हैं गांव में। तो बदलू मनिहार था। चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पेशा था। पैतृक मतलब पिता से संबंधित, पिता दादा सब चूड़ियाँ बनाया करते थे और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की खपत भी बहुत थी, मतलब बहुत ज़्यादा यूज़ भी की जाती थी। उस गाँव में तो सभी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती थीं। आसपास के गांव के लोग भी उससे चूड़ियाँ ले जाते थे, परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसे से बेचता ना था, पैसों से नहीं बेचता था। उस कैसे बेचता था आप देखिए, उसका अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उससे चूड़ियाँ ले जाते। तो वस्तु विनिमय मतलब पैसे के बदले में ना ली जाए जो चीज़, मतलब जैसे कि लोगों ने अनाज दिया, कोई खाने की चीज़ है, कोई भी चीज़ दे दी और उसके बदले चूड़ियाँ ले गए। बदलू स्वभाव से बहुत सीधा था, मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा। हाँ, शादी विवाह के अवसरों पर वह अवश्य जिद पकड़ जाता था। शादी विवाह के टाइम पर थोड़ी सी जिद पकड़ जाता था वो। कैसे? ऐसे हो जाते ना थोड़ा बहुत मजाक वगैरह। जीवन भर चाहे कोई उससे मुफ्त चूड़ियाँ ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल देता था कि जो विवाह में जो चूड़ियाँ वूड़ियाँ जाती थी उस पर खूब असर कसर निकाल देता था। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। मुझे याद, सुहाग के जोड़े का महत्व और होता है, मतलब जो शादी के लिए पहले जाता है उस जोड़े का महत्व, इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है। मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर ज़रा सी बात पर बिगड़ गया था और फिर उसको मनाने में लोहे लग गए थे। लोहे लग गए थे मतलब बड़ी मेहनत लग गई थी। बदलू एक बार बिगड़ गया था उसको मनाने में, तो नाराज़ हो गया था मतलब। तो आगे है, विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता था कि उसके लिए अपनी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेरों अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपये जो मिलते सो अलग। तो मतलब जो शादी का जोड़ा होता था उसके लिए उसकी घरवाली के लिए कपड़े भी मिल जाते थे और अनाज भी मिलता, पैसे भी मिलते, पगड़ी जो सर पे पहनते हैं वो भी मिलती, मतलब शादी के टाइम पे तो उसको बहुत कुछ मिल जाया करता था। यदि संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो वह थी कांच की चूड़ियों से। कांच की चूड़ियों से बदलू बहुत चिढ़ते थे भाई। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियाँ दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुढ़ जाता। कुढ़ जाता होता है कि मतलब एकदम ना चिढ़ जाता, या फिर गुस्सा होता है ना कि आ, कैसे बताऊँ मैं आपको कि एकदम से कुढ़ना होता है ना कि गुस्सा हो जाना, आप ऐसे समझ लीजिए। और कभी कभी तो दो चार बातें भी सुना देता, उल्टी सीधी बोल भी दिया करता था। मुझे तो वह घं मुझसे तो वह घंटे घंटों मतलब बहुत बातें किया करता था। कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर के बारे में, कभी यूँ ही शहर के जीवन के बारे में पूछता था। मैं उससे कहता कि शहर में सब कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं, तो वह उत्तर देता, शहर की बात और है लला, वहाँ तो सब कुछ होता है, वहाँ तो औरतें अपने मर्द का हाथ पकड़कर सड़कों पर घूमती भी हैं और फिर उनकी कलाइयाँ नाजुक है ना, लाख की चूड़ियाँ पहने तो मोच ना आ जाए। तो वो कहने लगे कि शहर की बात तो और है, देखिए बातें करते रहते हैं कि शहर की बातें तो और हैं, शहर में तो पता नहीं क्या क्या चलता है, वहाँ पे तो जो वाइफ्स हैं अपने हस्बैंड के हाथ पकड़ पकड़ के घूमती हैं, वहाँ की औरतों की कलाइयाँ बड़ी कमज़ोर होती हैं, मुड़ जाएंगी अगर वो मोच आ जाएगी कांच इनकी लाख की चूड़ी पहनेंगी तो। कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता, मतलब अच्छे से बहुत ज़्यादा खातिरदारी होती है ना। जिन दिनों उसकी गाय के दूध होता वह सदा मेरे लिए मलाई बचा कर रखता और आम की फसल में तो मैं रोज़ ही उसके यहाँ से दो चार आम खा आता।
परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त जिस कारण मुझे अच्छा लगता वह यह था कि लगभग रोज़ ही वह मेरे लिए एक दो गोलियां बना देता। तो लाख की गोलियां रंग बिरंगी खूबसूरत सी बना के रखता था वो लेखक के लिए। मैं बहुधा हर गर्मी की छुट्टियों में अपने मामा के यहाँ चला जाता और एक आध महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता। बहुधा मतलब ज़्यादातर हमेशा ऐसा ही होता था कि गर्मियों की छुट्टियों में मामा के घर ये चले जाते थे जो राइटर हैं, और लगभग एक महीने बाद जब स्कूल खुलने वाला होता था तो आ जाते थे। परंतु दो तीन बार ही मैं अपने मामा के यहाँ गया होऊंगा, तभी मेरे पापा का एक दूर के शहर में तब बदली हो गई और एक लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के गांव ना जा सका। तो फिर थोड़े टाइम बाद इनके फादर का ट्रांसफ़र हो गया, तो फिर उसके बाद ये बहुत टाइम तक अपने मामा के वहाँ नहीं जा सके। तब लगभग आठ दस वर्षों के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियों में मेरी रुचि नहीं रह गई थी। तो आठ दस साल बाद अपने मामा के घर गए तो लाख की गोलियों में इनका इंटरेस्ट नहीं रहा। अतः गांव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान नहीं आया। इस बीच मैंने देखा कि गांव में लगभग सभी स्त्रियां कांच की चूड़ियां पहने हैं। विरले, विरले मतलब, विरले का मतलब होता है बहुत कम, बहुत कम ही हाथों में मैंने लाख की चूड़ियां देखी। तब एक दिन सहसा, मतलब सहसा मतलब अचानक, एकदम से बदलू का ध्यान हो आया। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आंगन में फिसलकर गिर पड़ी और उसके हाथ में कांच की चूड़ी छूटकर उसकी कलाई में घुस गई और उससे खून बहने लगा। मेरे मामा उस समय घर पर ना थे, मुझे ही उस उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तब सहसा मुझे बदलू का ध्यान आया और मैंने सोचा कि उससे मिल आऊँ। अतः शाम को घूमते घूमते मैं उसके घर गया। बदलू वहीं चबूतरे पर नीम के नीचे एक खाट पर लेटा हुआ था। तो आ, मतलब इनका जब फादर का ट्रांसफ़र हो गया था तो लगभग आठ दस साल तक ही अपने मामा के गांव नहीं गए। फिर जब ये काफ़ी बड़े हो गए जब गए तो तो इन्हें बदलू का एकदम से ध्यान नहीं आया, क्योंकि इनकी लाख की लाख की गोलियों में तो इंटरेस्ट इनका रहा नहीं था। फिर एकदम से इनके सब जब देखा कि सारी औरतें गाँव की भी कांच की चूड़ियाँ पहने हुए हैं और इनकी कज़न के हाथ में कांच की चूड़ी की वजह से चोट लग गई, तो इनको याद आई बदलू की। तो ये बदलू के पास गए तो नीम के पेड़ के नीचे बदलू लेटा हुआ था। तो बोलता है, नमस्ते बदलू काका। मैंने कहा, नमस्ते भैया। उसने मेरी नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया, परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी ओर निहारता रहा। तो पहचाना नहीं, बहुत टाइम हो गया था इसलिए देखते रहे राइटर की तरफ। तो उसने कहा, मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से गोलियां बनवा कर ले जाता था। मैंने अपना परिचय दिया कि मैं वही हूँ जो आपसे गोलियां बनवा के ले जाता था। बदलू फिर भी चुप रहा, मानो वह अपने स्मृति पटल पर अतीत के चित्र उतार रहा हो। स्मृति पटल मतलब अपनी यादों में अतीत के, अतीत मतलब बीते हुए समय की यादें ताज़ा कर रहा हो। तब वह एकदम बोल पड़ा, आओ आओ लल्ला बैठो, बहुत दिन बाद गांव आए। लल्ला मतलब बेटा आ जाओ, बैठो, बहुत दिन बाद आए हो। हाँ, इधर आना नहीं हो सका काका, मैंने चारपाई पर बैठते हुए उत्तर दिया।
कुछ देर फिर शांति रही, हम दोनों चुप रहे। मैंने इधर उधर दृष्टि दौड़ाई, इधर उधर देखा, ना तो मुझे उसकी मचिया ही नजर आई और ना ही भट्टी। तो मचिया भट्टी भट्टी जो थी कुछ भी नज़र नहीं आई जिस पे वो लाख की चूड़ियाँ बनाता था बदलू। आजकल काम नहीं करते काका, मैंने पूछा। तो बोलता है, नहीं लला, काम तो कई सालों से बंद है। मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ कोई पूछे तब तो गांव-गांव में कांच का प्रचार हो गया है। वह कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, मशीन युग है ना, नाई है लला, आजकल सब काम मशीन से होता है, खेत भी मशीन से जोते जाते, और फिर जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है लाख में कहाँ संभव है। फिर वो कहने लगे मशीन का युग है और लाख की चूड़ियाँ इतनी सुंदर नहीं होती, कांच की ज़्यादा होती हैं, सब लोग कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं, तो कई सालों से मैंने लाख की चूड़ियाँ बनाना बंद कर दिया। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है, मैंने कहा। नाजुक तो फिर होता ही है लल्ला। कहते कहते उसे खांसी आ गई और वह देर तक खांसता रहा। मुझे लगा उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर भी ढल चुका था। उसके हाथों पर और माथे पर नसें उभर आई थीं। जाने कौन उसे मेरी शंका भांप ली और बोला, दमा नहीं है मुझे, फसली खांसी है। फसली खांसी मतलब जो सीजनल खांसी हो जाती है ना, वो है, मतलब दमा की बीमारी नहीं है। यह महीने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी। मैं चुप रहा। मुझे लगा उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छिपी है, कोई बहुत बड़ा इशू या कोई बहुत बड़ा दर्द छुपा है, मुझे लगा बदलू काका के मन में। मैं देर तक सोचता रहा कि इस मशीन युग ने कितने हाथ काट दिए हैं। हाथ काट दिए हैं इसका मतलब होता है कितनी नौकरियां छीन ली हैं, कितने लोगों का व्यवसाय बंद करा दिया है मशीनों ने। कुछ देर फिर शांति रही तो मुझे अच्छी नहीं लगी। आम की फसल कैसी है काका? कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए कहा। फिर पूछने लगा कि भाई आ, मतलब लाख के बारे में बेचारे काका सोच रहे होंगे, दुखी हो गए, तो फिर पूछने लगे कि आम की फसल कैसी है। फिर बोलते हैं अच्छी है लला, बहुत अच्छी है। उसने लहक कर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी, अरे रज्जो, लला के लिए आम तो ले आओ। फिर मेरी ओर मुखातिब मेरी तरफ होते हुए बोला, माफ़ करना लला, तुम्हें आम खिलाना तो मैं भूल ही गया। इस तरीके से उन्होंने बोला कि आम खिलाना भूल गया मैं। फिर राइटर बोलते हैं, नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। वाह वाह, बिना आम खिलाए कैसे जाने दूँ तुमको। फिर वो कहने लगे कि भाई बिना आम खाए तो नहीं जा सकते तुम, मैं नहीं जाने दूंगा। तो राइटर बोल राइटर लिखते हैं कि आगे मैं चुप हो गया। मुझे वो दिन याद हो आए जब मेरे वह मेरे लिए मलाई बचा कर रखता था। ठीक है, तो मलाई भी बचा के रखते थे, तो इनको याद आए तो इन्होंने पूछा गाय तो अच्छी है ना काका, मैंने पूछा। तो इन्होंने बोला गाय कहाँ है लला, दो साल हुए बेच दी, कहाँ से खिलाता। तो फिर कहने लगे कि गाय तो नहीं है, गाय तो मैंने बेच दी, खिलाने के पैसे नहीं थे मेरे पास। इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया में ढेर से आम ले आई। यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खा पाऊंगा, मैंने कहा। वाह वाह, वह हंस पड़े। शहर ठहरे ना, मैं तुम्हारी उम्र का था तो इसके चौगुने आम एक बखत में खा जाता था। तो फिर कहने लगे शहर के हो इसलिए नहीं खा पाते, जब मैं तुम्हारी उम्र का था तो चौगुने आम खा जाता था इसके तुम्हारे।
तुम्हारी एज में। आप लोगों की बात और है, मैंने उत्तर दिया। अच्छा बेटी, लला को चार पांच आम छांट कर दो, सिंदूरी वाले देना। देखो लला कैसे हैं, इस साल यह पेड़ तैयार हुआ है। रज्जो ने चार पांच आम अंजलि में लेकर मेरी ओर बढ़ा दिए, मतलब हाथ में लेकर के, हथेली में लेकर के जो रज्जो थी उनकी बेटी काका की, उन्होंने लेखक की तरफ बढ़ा दिए आम। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह एक क्षण के लिए उसके हाथों पर ठिठक गई। गोरी गोरी कलाइयों पर लाख की चूड़ियाँ बहुत ही फब रही थी। तो मतलब उनकी बेटी ने तो लाख की चूड़ियाँ पहन रखी थी। बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोल पड़ा, यह आखिरी जोड़ा बनाया था ज़मींदार साहब की बेटी के विवाह पर। दस आने पैसे मुझे दे रहे थे, मैंने जोड़ा नहीं दिया, कहा शहर से ले आओ। मतलब बहुत कम पैसे दे रहे थे तो मैंने मना कर दिया कि नहीं दे रहा मैं, शहर से ले आओ जाके। मैंने आम ले लिए और खाकर थोड़ी देर पश्चात वहाँ से चला गया। मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी थी। उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा ना था कि आसानी से टूट जाए। तो मतलब उन्होंने लाख की चूड़ियाँ बहुत ज़्यादा सस्ते में बेचने से एक तरह से मना कर दिया था और मतलब उनमें स्वाभिमान था कि मेरी चूड़ियाँ हैं और मैं अपनी मर्ज़ी से इनको बेचूंगा। तो राइटर लास्ट में यही कहते हैं कि जो है कांच की चूड़ियाँ जैसी कच्ची होती हैं, ऐसा काका का, बदलू काका का व्यक्तित्व नहीं था, उनकी पर्सनालिटी ऐसी नहीं थी, वो बहुत ही मजबूत पर्सनालिटी के इंसान थे। तो ये हमारे चैप्टर का पूरा explanation हो गया है। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइए, अच्छा लगा लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करिएगा। Thank you.